नमस्कार दोस्तों एक ताजा और एक बहुत बड़ी अचीवमेंट नेपाल के लिए निकल के आई है जो कि आपका सर गर्व से उंचा जरूर कर देगी और यह काम किया है नेपाल की एक शेरनी ने जिनका नाम है राशीला तमांग और यह बहुत बड़ी अचीवमेंट जो कि पहली बार नेपाल के लिए हुई है जोसो पहली बार कोई नेपाली फीमिल अथलीट ने जीता है टाइटल एशिन ट्रेल मास्टर कॉंपर्टीशन वोमेंस रेस जो कि 77 किलोमीटर की है और इसको नेपाल की राशीला तमांग ने जीत लिया है जी हाँ आपने सही सुना रा जालियों का सर गर्व से उपार जरूर करतेगी आपको बता दे कि उन्होंने इस रेस को 12 गंटे 25 मिनट और 52 सेकेंड में कम्प्लीट किया नॉंस्टॉप इस रेस को काफी समय लगता है और यह ट्रेल रेस काता ही बहुत हाड होती है जो कि पहाड़ों पर होती है और यह आपकी क्या है इनकी इस जीत पर राय कॉन बोक्स कमुनिकर जरूर पराइएगा और यह लेटे सब्सक्राइब के लिए देख रहे है एनानीज वेशिवम